अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहसिन रज़ा और आप लोग देख रहे हैं 24/7 Teachers Online YouTube channel. दोस्तों, क्लास चल रही है हमारी English Writing की और आज की क्लास हमारी क्लास 18 है। दोस्तों, आज भी हमारी जो डिस्कशन है वो Letters के हवाले से जारी रहेगी। हम देखेंगे कि हम कैसे Direct Request Message को जो है वो लिखते हैं और Purchase Order या परचेज लेटर से क्या मुराद है। आज की क्लास शुरू करने से पहले हम लोग, जैसे आपको पता है कि मेरे जो lectures की ब्यूटी है वो यही है कि मैं साथ साथ जो है आपको आपके एग्जाम की तैयारी भी करवाता हूँ through assigning the different activities at the end of each session. तो हम जो है सबसे पहले लेक्चर शुरू करने से पहले हमने पिछले जो सेशन के ऊपर एक्टिविटी की होती है उसका सोल्यूशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो on the said slide you have seen the solution of the activity class of 17। उसमें जो पहला क्वेश्चन था वो ये था, the body of letter is followed by which of the following complimentary close. तो हमारी जो बॉडी क्लोज होती है कंप्लीमेंट्री, तो उसमें हम लोग जो है वो यूअर्स ट्रूली आमतौर पे लिखते हैं। इसके बाद है which part of the letter having the mailing address and the receiver name, कि कौन सा पार्ट जो है वो ऐसा पार्ट है जिसके अंदर हम जो है वो रिसीवर का नाम लिखते हैं और मेलिंग एड्रेस लिखते हैं। तो हम लोग अपना जो रेसिपिएंट एड्रेस नोटेशन है उसके अंदर जो है रिसीवर का नाम भी लिखते हैं और उसका जो मेलिंग एड्रेस होता है जिसके ऊपर डाक जानी होती है वो भी लिखते हैं। तो उसके बाद है what is mean by meant by C C and B C C. ये दोस्तों जो था वो मेरी किसी भी स्लाइड के ऊपर इसका आंसर नहीं था, बल्कि जिन दोस्तों ने मेरा लेक्चर जो पिछला 17 है उसको सुना है, कंप्लीट सुना है शुरू से लेके आखिर तक, तो वो मैंने वर्बली बोल के इन दोनों के जो मीनिंग थे वो बताए थे कि सी सी से जो मुराद है वो कार्बन कॉपी है और बी सी सी से मुराद जो है वो ब्लाइंड कार्बन कॉपी है। उसके बाद इन दोनों के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस होता है। मैं आपको ये बता देता हूं कि जिस बंदे के पास ब्लाइंड कार्बन कॉपी जाती है तो उसको ये नहीं पता होता कि इस लेटर की कोई और कॉपी किसी और को गई है या नहीं गई, लेकिन जिसमें सी सी लिखा होता है तो उसमें हर बंदे को पता होता है कि इस लेटर की कॉपी जो है वो किस किस बंदे के पास गई है। और इंशाल्लाह हम अपनी इसी English Writing का जो हमारी सीरीज चल रही है उसके अंदर कार्बन कॉपी और ब्लाइंड कार्बन कॉपी को विद इन डिटेल डिस्कस भी करेंगे। At which place love with love can be used and informal letter. ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था कि कौन सी जगह पे जो है हम <clears throat> जो है प्यार जैसा कोई लफ्ज यूज करते हैं इनफॉर्मल लेटर्स के अंदर, तो वो हमारे पास क्लोजिंग होता है, जिसके अंदर I shall highly obliged, thank you, thanks for your anticipation, इस तरह के जो वर्ड हैं वो हम यूज करते हैं। दोस्तों अब हम चलते हैं अपनी आज की क्लास की जानिब। तो आज की क्लास में हम लोग देखेंगे कि Direct Request Message क्या होता है और Purchase Order क्या है, और इसकी फिर कुछ गाइडलाइंस भी देखेंगे कि हम Direct Request लेटर लिखते हुए किन चीजों को फॉलो अप करते हैं और Purchase Order लिखते के लिए किन चीजों को फॉलो करते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम सबसे पहले तो ये देखते हैं कि डायरेक्ट जो मैसेज है उससे क्या मुराद है। A direct request message make your purpose clear from the start. कि ये जो Direct Request Message होता है इसमें ये होता है कि हमारा जो पर्पस होता है, जो मकसद होता है, वो हम उस लेटर के स्टार्ट में ही लिख देते हैं। By stating the main point in the first sentence before moving the detail. हम पहले ही लाइन के अंदर, पहले ही फिक्रे के अंदर अपना जो मकसद है वो लिख देते हैं और फिर आगे डिटेल में इतना ज्यादा नहीं जाते। The first lines reader can tell if you are asking for the supply, uh, supplying information, requesting or granting credit or making or settling a claim. तो ये जो सारी चीजें होते हैं सप्लाई इंफॉर्मेशन और लोनिंग के हवाले से या क्रेडिट के हवाले, ये सारी बातें जो हम डायरेक्टली लिख देते हैं। अब यहाँ पे एक एग्जांपल नजर आ रही है, he said please don't smoke. अब यहाँ पे देखें जो है एक फिक्रा लिखा गया, उसके बाद she said could you open the window please. तो यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा गया है और ये हमारे पास जो है वो Direct Request की एग्जाम्पल थी। उसके बाद गाइडलाइंस है Direct Request की, वो हम कैसे लिखते हैं, तो यहाँ पे देखें कुछ गाइडलाइंस आ गई हैं। Use comma common courtesy in your request asking rather than demanded. तो इसके अंदर हम कर्टसी यूज करते हैं बजाय इसके कुछ डिमांड करें, तो इसके लिए हम डिफरेंट फ्रेजेस यूज कर सकते हैं। प्लीज इन्फॉर्म मी, ये हम एक फ्रेज यूज कर सकते हैं। Could you please open this door, can you please justify this statement, I wonder if you, और उसके बाद आई वुड बी ग्रेटफुल। तो इस तरह के जो सेंटेंस हैं वो हम लोग यूज कर सकते हैं अपनी डिफरेंट जो है कम्युनिकेशन के अंदर for writing the direct request. इसके बाद हमारे पास दूसरी जो गाइडलाइन है वो है include all the information the recipient will need in order to give your maximum help, but don't waste the reader time with irrelevant detail. इसके अंदर हम कोई इररेलेवेंट डिटेल नहीं डालते Direct Request के अंदर।
और हम लोग जो है अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो डायरेक्टली कम्युनिकेट कर देते हैं in the first sentence of our letter, तो वो हमारी Direct Request बन जाती है। इसके बाद है write the relevant information in your request which the recipient will need. और जो हमारा रेसिपिएंट है जिसको हम वो लेटर लिख रहे हैं उसको जिस चीज की जरूरत होती है वही हम जो है डायरेक्ट रेलिवेंट इंफॉर्मेशन के साथ रिक्वेस्ट कर लेते हैं। तो ये Direct Request को लिखने की कुछ गाइडलाइंस हैं। इसके बाद दोस्तों हमारी आज की क्लास का जो दूसरा टॉपिक था वो ये था Order लेटर। अब Order लेटर क्या होता है? An order letter is also known as POR, purchase order letter. तो ये जो Order लेटर है इसको हम Purchase Order लेटर भी कहते हैं या पीओ भी कहते हैं। An order letter is formal document that approve the purchases and sale of the product and provide product specification. ये जो है हमारी लेटर यूज किया जाता है, ये हमारी सेल या परचेज के लिए यूज किया जाता है कि हम डायरेक्ट जो है वो ऑर्डर करते हैं। और it may also comprises order characteristic, product specification, quantity, colour, product and payment etcetera. तो इस Order लेटर के अंदर ही हम ये लिखते हैं कि वो जो हम प्रोडक्ट ऑर्डर कर रहे हैं उसकी करेक्टरिस्टिक क्या होंगी, उसकी स्पेसिफिकेशन क्या होंगी, क्वांटिटी कितनी मिकदार के अंदर हमें चाहिए, उसका जो कलर है वो कितना होना चाहिए, उसके बाद जो पेमेंट मेथड है जिसके थ्रू हम पेमेंट करेंगे वो क्या होगी। तो ये दोस्तों हमारे पास जो है Order लेटर आ गया। अब इसकी भी कुछ गाइडलाइंस हैं Order लेटर की कि हम order letter, the language should be simple and formal, कि जब भी हम कोई Order लेटर लिखें तो उसके अंदर हम जो लैंग्वेज यूज करेंगे वो सिंपल होनी चाहिए और फॉर्मल होनी चाहिए। Avoid spelling and grammatical errors या मिस्टेक, तो उसके अंदर कोई स्पेलिंग की गलती नहीं होनी चाहिए, कोई ग्रामर की गलती नहीं होनी चाहिए। Make no error in the specification और नंबर, हमारी जो स्पेसिफिकेशन है उसके अंदर कोई मतलब गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। और जो नंबर्स हैं उनके मतलब जैसे we are purchasing a mobile phone, हम जो है स्पेसिफिकेशन के अंदर लिख दें कि we need a mobile phone that have one to eight GB memory. अब ये जो हमने नंबर लिखा है तो आगे जो Order लेटर पढ़ने वाला है, अगर ए को जो है हमने थोड़ा सा वन वो हिडन लिख दिया तो वो उसको 28 अंडरस्टैंड करेगा। तो हमने ये जो नंबर लिखा है या जो स्पेसिफिकेशन दी है उसके अंदर कोई एम्बिग्विटी नहीं होनी चाहिए और कोई गलत बात नहीं होनी चाहिए कि अगले बंदे को समझ ना आए। जैसे मैंने आपको वन टू एट की एग्जांपल दी और लेकिन आप कुछ इस तरीके से लिख दें कि उसको जो है वो टू एट नजर आए और वो उस तरह का मोबाइल आपको भिजवा दे।
तो ऐसी भी आपने कोई गलती Order Letter के अंदर नहीं करनी। Don't be afraid to place your order, but remember to plan ahead of time. If you have any question, please, uh, do not hesitate to contact the receiver. अगर हमारी कोई क्यूरी है वो हम रिसीवर को जो है वो पुट करेंगे और हेजिटेट नहीं होना। In, uh, instead of simple A4 page, order letter are frequently written on the company's letterhead. अब बाकी के जो लेटर होते हैं वो हम किसी भी पेज के ऊपर ए फोर साइज का जो पेज होता है उसके ऊपर निकाल देते हैं, लेकिन जो Order Letter है ये नॉर्मली जो है वो कंपनी का लेटर हेड बना होता है, उसके ऊपर जो है हम लोग निकालते हैं। तो दोस्तों ये है हमारी कुछ Order Letter के हवाले से गाइड। और दोस्तों मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है, बल्कि मैंने जो है वो lectures रिकॉर्ड करना बंद कर दिए थे, उसकी वजह ये थी कि मोस्ट ऑफ द जो स्टूडेंट थे वो डाउनलोड्स करके देखते थे, तो उससे मुझे कोई बेनिफिट नहीं होता था, तो मैं फिर डीमोटिवेट हुआ और मैंने जो lectures की रिकॉर्डिंग है वो ऑफ कर दी थी। तो आप तमाम दोस्तों से यही गुजारिश है कि आप लोग जो है, अ, जितने भी lectures हैं मेरे वो आप यूट्यूब के ऊपर ही देखा करें, बजाय इसके कि आप डाउनलोड करके देखें, ताकि मुझे भी कोई बेनिफिट हो और मैं इसी तरह आप लोगों के लिए lectures जो है वो रिकॉर्ड करता रहूं। दोस्तों आज की क्लास जो है हम यहीं पे, अ, खत्म करते हैं और जल्दी से आप लोग जो है अपनी नोटबुक ओपन कर लें, क्योंकि इस स्लाइड के ऊपर आपको मैं एक्टिविटी देने वाला हूं और एक्टिविटी के क्वेश्चन आप नोट करें और अगली क्लास में आके आप मुझे चेक करवाएं, ताकि मुझे भी आइडिया हो कि मैं जो पढ़ा रहा हूं वो आप लोगों को समझ आ रहा है। दोस्तों आज की क्लास हम यहीं पे खत्म करते हैं। एक बार क्विकली हम समराइज करेंगे। आज की क्लास के अंदर भी हमने बात जारी रखी Letters के हवाले से और हमने Direct Request Letter या Direct Request Message को देखा और उसके साथ हमने Purchase Order को देखा और दोनों की गाइडलाइन को देखा कि कैसे हम Direct Request Letter लिखते हैं और कैसे हम Purchase Order Letter लिखते हैं। दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को ये दोनों जो हैं वो अच्छे से समझ आ गए होंगे। आज की क्लास हम यही खत्म करते हैं और आखिर में मैं यही कहूंगा कि अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो आप उन्हें LIKE कीजिए, अपने दोस्तों के साथ SHARE करें जिनका ये सब्जेक्ट है, ताकि उन्हें भी कोई फायदा हासिल हो, उन्हें भी सीखने का मौका मिले। COMMENT भी किया करें और मेरा channel 24/7 Teachers Online SUBSCRIBE कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें। दोस्तों मोहसिन भाई को इजाजत दीजिए, मिलते हैं अगली क्लास में। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज।